इसलाम अलेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर शिफीक चीमा है, मैं नेफ्रालोजिस्ट हूँ, मैंने अपनी जो MBBS से ग्रेजुएशन है, वो किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलिज से की, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलिस से ग्रेजुशन करने के बाद मैं फिर अमेरिका चला गया, वहाँ पे पहले मैंने इंटर्नल मेडिसन में अपनी रेजिदेंसी ट्रेनी कम्पलीट की, देन अब बिकेम डिप्लोमेट अमेरिकन बोर्ड आफ इंटर्नल मेडिसन, उसके वेश्चेस्टर मेडिकल सेंटर विल हाला न्यू यॉयॉक में, वहाँ पे मैंने किड्नी ट्रांस्प्लांट नेफरालोजी में, जो ट्रांस्प्लांट फिजीशन होता है, उसकी अपनी फैलोशिप कम्पलीट की, यह सारी ट्रेनी कम्पलीट करने के बाद मैं फिर टैक्स गुर्दों से हो, किड्नी से हो, उसको मैं डिल करता हूँ, काफीSU लोग आते हैं आपके पास नमें 60 को दिखाना है, एउरालोजिस को दिखाना है, तो बोरों में थोड़ा सा फरक है, जो के मेरे खियाल में सब को पता होना चाहिए, उसकी सिंपल सी एक्ज आपको गुर्दों का भी प्राबलम है, आपकी क्रियाट नहीं उपर है, पिशाब में आपके प्रोटीन आ रही है, या खुन आ रहा है, या किड्नी स्टोन है, तो सबसे पहले आप जो है ना किड्नी के स्पेशलिस्ट, फिजिशन के पास जाते हैं, वो जो फिजिशन स्पे हो, किड्नी का कोई प्राबलम हो, पिशाब में प्रोटीन आ रही हो, बलड डारा हो, किड्नी स्टोन हो, तो इन सारी चीजों के लिए जो आपने सबसे पहले जाना है, वो निफरॉलोजिस्ट के पास जाना है, अगर आपका निफरॉलोजिस्ट आपको रेफर करता है, वो क्रॉनिक किड्नी डिजीज है, उर्दू में आप उसे गुर्दों की दाइमी बिमारी कह सकते हैं, अब यह जो क्रॉनिक किड्नी डिजीज है ना, यह एक खमोश कातल है, यह साइलेंट है, इसके कोई साइन सिंटम, कोई इलामात नहीं होती हैं अर्ली ओन, और आपको जैसे डायबिटीज है, हाई बलड प्रेशर है, किड्नी स्टोन है, कुछ महरूसी बिमारी है, यह सारी मिलके क्रॉनिक किड्नी डिजीज करती हैं, क्रॉनिक किड्नी डिजीज जो हैना, वो आइस्ता इस्ता बढ़ती जाती है, और इस लेवल तक चली जाती है, कि आपके गुर्दे फेल होने के निजदीक होते हैं तब आपको सिम्टम्स या लामाद अपियर होती हैं उसकी बड़ी बड़ी लामाद में भूग का ना लगना नीन का ना पाउं पे सोज वर्म या डीमा का हो जाना आपको जो है थकावट होना जरूरत से ज्यादा थकावट आप की के दोरे भी पढ़ सकते हैं ये सारी लामत आती एंड स्टेज में हैं इंपॉर्टन चीज ये है कि हर वो इनसान जिसको या तो शूगर है या उसको बलड प्रेशर है क्योंकर ये दो सबसे कॉमन कॉजीज है किड्नी डिजीज की उसको उसके लिए जरूरी है कि वो ये स्क्रीनिंग करके कीड्नी डिजीज को अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट कर लेते हैं तो फिर इसकी जो है ना इलाज असान है क्योंकि प्रिवेंशन इस आलवेस बेटर देन क्यों अगर आप इसको प्रिवेंट कर लेते हैं अर्ली स्टेजीज में पकर लेते हैं तो इसकी क् कमल जो शफार याबी है वो मुमकिन है लेकिन अगर यह बढ़ते बढ़ते एगली स्टेजिस पे चली जाए तो फिर यह इरवर्सेबल हो जाती है फिर ठीक नहीं होती फिर उसमें इल्टी में लिए आपके गुर्दे फेल हो जाते हैं आपको एंड स्टेज किड्नी से बच सकते हैं इन्हें आप गुर्दों की बिमारी से बचने के सनहरी एसूल या गोल्डन डूल्स भी कह सकते हैं इसमें सबसे इंपॉर्टन तो यह कि आप उसको अर्ली डिटेक्ट कर लें ताकि आप उसका लाज करें वो असान है दूसरा यह कि आप मतوازन गजा मतوازन जायादा मकदार में पानी का इसमाल करें अगर आपको डायबटीज आसका लाज ठीक करें बुलड़ प्रेशर असका लाज ठीक करें उसको कंट्रोल में रखें फालो अप रखें और सबसे इमपॉर्टन अगर आपका वजब जचादा है Negahu करें एक्सेसाइज करें बैलन्स डाइट लें और पाकिस्तान में बड़ा कॉमन है कि लोग दर्द के लिए पेन के लिए और मुक्तलिफ अमराज के लिए कुछ ऐसी दवाईया ले ले लेते हैं जिने नॉन स्टीराइडल एंटी इंफलेमेटी ड्रग्स कहते हैं या हकीम की या हर्बल या कुछते य उनको विदाउट किसी अच्छे नेफरालोजिस की कॉंसल्टेशन के कभी भी न लें बिल्कुल न लें तो ये तो अभी हमने सारी बात किया करौनी किड्नी डिजीज की ये सबसे कॉमन है तकरीबन डबली ओएचो के अदादों शमार के मताबक पाकिस्तान में 20 से 25,000 अगर आप बलड पेशर का ईलाज नहीं करेंगे तो उसके रिजल्ट में भी किड्नी डिजीज होगी, स्ट्रोक हो सकता है, फालज हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है तीसे नमर में पाकिस्तान में, चुँके यहां गरम मुलक है, स्टोन बेल्ट में आता है, किडनी स्टोन का रिस्क बहुत ज़ादा है बहुत सारे लोगों को किडनी वाली जगा पेन होती है और यूजिलि अंदर गुर्दे के अंदर पत्थरी या स्टोन होती है उसकी इलामाद में दर्द होना पशाब में खून का आना बुखार हो जाना ये सारी है तो इस वज़ा से इसका इलाज भी अनिशल स्टेज में मैडिसन से होता है तो निफरालोजिस करता है मैं किसी का भी गुर्दा ले सकता हूँ को नहीं उसके लिए मेरा उनको मशवरा यही है कि पाकिस्तान में अनेथिकल है इलीगल है वैसे भी प्रफेशनली भी ठीक नहीं है तो आपका कोई रिलेटिड फैमिली मेंबर होना चाहिए और अगर आपको डायबिटीज या हाई बलड पेशर उसका इलाज करें ताकि आपकी किड्नी डिजीज की प्रिवेंशन हो सके और सबसे इंपॉर्टन चीज है कि अगर आपको पता चाल जाए कि आपको किड्नी डिजीज है तो इधर उदर टाइम ना वेस्ट करें किसी अच्छे अथेंटिक कॉम्पिटेंट वैल ट्रेंड नेफरालोजिस के पास जाएं और वो जो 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 इंस्टॉक्शन देता है जो जो मेडिसन देता है जो जो गजाई पर हेज़ाब को बताता है उस पे पूरी तरह से अमल करें क्योंके गुर्दे है तो जिन्दगी है गुर्दे है तो जहान है और इसको अगर आप टाइमली प्रिवेंट कर लें तो आप एक हैल्दी और अच्छी और मतवाजन जिन्दगी गुजार सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि गुर्दों की किसी भी बिमारी से रिलेटिड आप मुझसे कॉंसल्टेशन चाहते हैं तो आप मरहम की ऑनलाइन एप्लिकेशन पर जाके मेरे साथ अपॉइन्मेंट बुक कर सकते हैं ताके मैं आपको डिटेल में देख सकूँ Thank you very much.